Hi guys, welcome और welcome back to my channel, it's me Saloni. और आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये soft glam pink makeup look. So ये जो लुक है ये टोटली PINK है। अगर आप कोई PINK साड़ी या PINK कलर का कोई भी ड्रेस वेयर कर रहे हो then आप इस MAKEUP LOOK को ईजिली कैरी कर सकते हो। एंड आप देख सकते हो ये कितना ब्यूटीफुली टर्न आउट हुआ है, बिल्कुल सॉफ्ट है, ग्लोई है। एंड ये जो eye makeup है ये भी बहुत ज़्यादा इजी है, मैंने इजी वे में आपको बताया है PINK EYEMAKEUP. सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल होती है तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है, बाजू में एक छोटा सा बेल आइकन होगा उसे भी हिट कर देना है ताकि जब भी, भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आप उसे अपडेट रहो। सो फर्स्टली मैं स्टार्ट करूँगी eye makeup से। एज you know कि सबसे पहले मैं eye makeup ही करती हूँ। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ हेटेड विथ लव का आई शैडो पैलेट और इसमें से मैंने लाइट PINK कलर लिया है और इसको मैं अपने क्रीज लाइन में प्लेस करते हुए अपने आउटर कॉर्नर पे भी बहुत अच्छे से ब्लेंड करूँगी। सो ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको थोड़ा थोड़ा कलर लेना है और लेके अपने कलर को बिल्ड करना है। नेक्स्ट मैंने लिया है डार्क PINK शेड, उस कलर से थोड़ा सा ये डार्क है और इसको मैं एग्जैक्ट अपने सिर्फ क्रीज में ही प्लेस करूँगी एंड प्लेस करके ब्लेंड करूँगी एंड आउटर कॉर्नर पे भी ब्लेंड करूँगी। सो, आपको थोड़ा थोड़ा कलर लेना है और जब तक आपको अपना डिजायर शेड नहीं मिल जाता तब तक आपको अपने कलर को पिक करना है एंड ब्लेंड करना है। नेक्स्ट मैंने लिया है एन वाई बे का ये कंसीलर और इसे मैंने एक फ्लैट ब्रश में लिया है। इससे मैं अपना कट क्रीज eye makeup करूँगी। सो, जब भी आप कट क्रीज कर रहे हो तो आपको हमेशा एक फ्लैट ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी। सो फ्लैट ब्रश से ही आपको अपना कट क्रीज करना है, तभी आपका जो कट क्रीज है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा, परफेक्ट आएगा। सो, मैं हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा अपने क्रीज को कट कर रही हूँ as you can see in this video. फिर मैंने थोड़ा सा कंसीलर लिया है एंड अपने क्रीज के लाइन को और भी ज़्यादा क्लीन किया है, क्लीन लुक दिया है जैसा कि आप देख सकते हो। फिर मैंने थोड़ा सा अपना लाइट PINK शेड लिया है और इसके ऊपर प्लेस कर दिया है जस्ट। नेक्स्ट मैंने लिया है सेम पैलेट से PINK प्रेश ग्लिटर, यस, और इसको लेके मैं अपने फिंगर से ही ले रही हूँ और धीरे धीरे प्रेस कर रही हूँ। उसके बाद मैंने थोड़ा सा ये फ्लैट ब्रश यूज़ किया है, ये स्मॉल फ्लैट ब्रश है और इसे लेके मैं अच्छे से ग्लिटर को प्रेस कर ले रही हूँ अपने पूरे कट क्रीज पे। नेक्स्ट मैंने सेम डार्क PINK शेड लिया है और इसे मैं अपने आउटर कॉर्नर में बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर। नेक्स्ट मैंने लिया है इन कलर का जेल आईलाइनर और इससे मैं एक बेसिक सा आईलाइनर ड्रॉ कर ले रही हूँ ताकि जो हमारा ग्लिटर है वो अच्छे से हाइड हो जाए। हम दो बार आईलाइनर अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का इंस्टा लिक्विड आईलाइनर। इस आईलाइनर से मैं एक विंग आईलाइनर ड्रॉ करूँगी। इससे हमें दो फायदे होंगे, एक जो हमारा ग्लिटर है जो विजिबल रहता है वो अच्छे से हाइड हो जाएगा एंड हमें एक जेट ब्लैक आईलाइनर मिलेगा। सो, इसलिए मैंने दो आईलाइनर लगाया। सो, अभी हम चलते हैं अपने फेस मेकअप की तरफ और यहाँ पे मैं अपनी स्किन को प्रेप करूँगी और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे पीच मिल्क का मॉइस्चराइज़र अपने स्किन को हाइड्रेट करने के लिए। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का ये प्राइमर और ये प्राइमर मेरा फेवरेट प्राइमर है। अफोर्डेबल में बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको एक अच्छा प्राइमर चाहिए देन डेफिनेटली आप इसके साइड जा सकते हो। सो, अच्छे से आपको पूरे अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा सा प्राइमर अप्लाई करना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ maybelline का ये हाइलाइटर स्टिक और इसे मैं अपने फेस के हाई पॉइंट्स पे अप्लाई करूँगी। इसे अप्लाई करने से जो भी हमारा बेस मेकअप होता है वो बहुत ज़्यादा ग्लोई आता है और ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद भी है। इसका जो सेट है वो सिल्वर काइंड ऑफ है। सो, इसे मैं अपने फेस पे अप्लाई कर ले रही हूँ। देन मैं अपने फिंगर टिप्स की हेल्प से बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। फिंगर से ही ब्लेंड करूँगी, कोई ब्यूटी ब्लेंडर नहीं यूज़ करूँगी, अदरवाइज़ सारा हाइलाइटर हमारा चला जाएगा, इसलिए मैंने फिंगर यूज़ किया है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ maybelline Fit Me का Foundation और जो मेरा शेड है वो है 125। और Foundation यूज़ करने से पहले आपको अच्छे से उसको सेट कर लेना है। देन आपको अपने फिंगर की हेल्प से अपने पूरे फेस पे डॉट डॉट करके अप्लाई करना है एंड ऑल्सो आपको अपने नेक को नहीं स्किप करना है, नेक पे भी बहुत ही अच्छे तरीके से अप्लाई करना है। नेक्स्ट आपको यूज़ करना है एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर और उसको अच्छे से ब्लेंड करना है, धीरे धीरे ब्लेंड करना है, प्यार से ब्लेंड करना है ताकि जो भी आपका मेकअप हो वो बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस आए। एंड नेक को भी अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, आपका फेस और नेक सिमिलर दिखना चाहिए। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ क्रीम कंटूर जो कि है एन वाई बी का और इसे मैं अच्छे से अपने नोज़ को कंटूर करूँगी। अगर आप साड़ी पे ये मेकअप कर रहे हो देन आप क्रीम कंटूर करो, अदरवाइज़ कोई ड्रेस वगैरह वेयर कर रहे हो लाइक पटियाला सूट या कोई भी इंडियन ड्रेस वेयर कर रहे हो देन आप ओनली ब्रॉन्जिंग कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको क्या करना है। नेक्स्ट मैं अपने फेस को कंटूर करके और ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर दे रही हूँ। एंड यहाँ पे मैंने अपने जॉ लाइन को भी कंटूर किया है। अगर आपको डबल चिन की प्रॉब्लम है देन आप कर सकते हो, अदरवाइज स्किप कर सकते हो, it's totally up to you. And अच्छे से आपको ब्लेंड कर लेना है। इससे जो हमारा फेस है वो और भी ज़्यादा इन्हेंस होके आता है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर और इसे मैं हाईलाइट करूँगी अपने अंडर आई एरिया को, नोज़ को, चिन को, क्यूपिड को और जहाँ पे मैंने चिक पे कंटूर किया था उसके थोड़ा सा नीचे मैं करूँगी ताकि हमारा फेस और भी ज़्यादा अच्छे से हाईलाइट होके आए। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ एक कंसीलर ब्रश और उसकी हेल्प से मैं बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर दे रही हूँ। ये ब्रश मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है पर्सनली, बहुत ही अच्छे से कंसीलर को ब्लेंड कर देता है। सो, अभी आप देख सकते हो मेरे फेस में डिफरेंस, मेरा फेस किस तरह से हाईलाइट हो गया है। सो, आप भी कर सकते हो। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये स्टे क्वर्की का ये लूज़ पाउडर। अगर आपका स्किन एक्सट्रीमली ऑयली है देन आपको ये स्टेप करना है, अगर आपका स्किन ड्राई है देन आपको कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ करना है। अगर ऑयली है तो आपको स्टे क्वर्की का या कोई भी लूज़ पाउडर आप यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ क्लेमी का ये ब्लशअप पैलेट और इसे मैं अपने एप्पल ऑफ द चिक्स पे अप्लाई कर रही हूँ। दो सेट को मैंने मिक्स किया और बहुत ही अच्छे से मैं अप्लाई कर रही हूँ जैसे कि आप देख सकते हो। एंड ब्लश लगाना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ सेम पैलेट से हाइलाइटर और फेस के हाई पॉइंट्स पे अप्लाई कर रही हूँ ताकि जब भी, भी सनलाइट पड़े या फिर जो भी लाइट्स होते हैं वो हमारे फेस पे आए तो हमारा फेस बहुत ज़्यादा ग्लो करे।
एंड आपको ओनली हाई पॉइंट्स पे ही अप्लाई करना है फेस के। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे किस ब्यूटी का ये पिंक लिपस्टिक एंड ये थोड़ा सा पिंक है और बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये लिपस्टिक। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी थोड़ा सा मस्करा। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का मस्करा और इससे मैं अच्छे से अपने लेसेस को कोट कर ले रही हूँ, upper lashes and lower lashes को। एंड ये रहा मेरा फाइनल लुक। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है एंड बाजू में एक छोटू सा बेल आइकन होगा उसे भी हिट कर देना है ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आप उससे अपडेट रहो। और हाँ, आप मुझे कमेंट कर सकते हो कि नेक्स्ट किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, मैं उसी पे ट्राई करूँगी वीडियो करने का। सो आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, stay home, stay safe.